नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। सो आज हम बात करेंगे bhel share के बारे में, जिसमें कि आज के दिन हमको अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिला है। तकरीबन आप देखिए इकतीस रुपये और चालीस पैसे के ऊपर हमको आज के दिन इसमें क्लोजिंग देखने को मिली है। लगभग यहाँ पे पौने पाँच परसेंट के आसपास four point sixty seven percent हमको अपसाइड की ओर देखने को मिला है। यहाँ पे आप देखिए जो इसकी मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ की थी, उसको यहाँ पे एक सपोर्ट बनाने के बाद यहाँ पे जैसे ही आज के दिन मार्केट गैप डाउन यहाँ पे ओपनिंग हुई, उसके बाद यहाँ पे जो इसका सपोर्ट बना हुआ था ये वाली ट्रेंड लाइन, इसको यहाँ पे टच करने के बाद यहाँ से शेयर जो है वो एकदम से अपसाइड की ओर हमको जाने लगा। और यहाँ पे अभी अच्छा खासा हमको पाँच परसेंट का रिटर्न आज के दिन इसमें देखने को मिला। लेकिन अगर हम लोअर लेवल्स की बात करें, मान लीजिए जहाँ से इसकी ओपनिंग हुई थी, उससे यहाँ पे हमको तकरीबन दस बारह परसेंट यहाँ पे अपसाइड की ओर मूवमेंट देखने को मिला था आज के दिन। सो यहाँ पे अच्छा खासा bhel ने हमको प्रॉफिट दिया आज के दिन। सो आने वाले टाइम में हमको इसके क्या लेवल देखने को मिल सकते हैं। आपको अगर यहाँ पे नई पोजीशन बनानी है तो आप किन लेवल्स के ऊपर इसमें बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए भी और शॉर्ट टर्म के लिए भी। सो इसके बारे में इस वीडियो में पूरी डिटेल में बात करेंगे, सो वीडियो का लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आप यहाँ पे सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। साथ में बेल आइकन के ऊपर नोटिफिकेशन के ऊपर ऑल कर दीजिए ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ हो वो आप तक आराम से पहुँच सकें। सो अब bhel का शेयर आज के दिन यहाँ पे हमको देखिए लगभग अच्छा खासा एक अच्छी ग्रीन कैंडल देखने को मिली है, बहुत बढ़िया आप देखिए। और यहाँ पे एक और बात, यहाँ पे कल के दिन जो इसका यहाँ पे क्लोजिंग हुई थी, आप देखिए तीस रुपये के आसपास यहाँ पे इसमें हमको क्लोजिंग देखने को मिली थी। सो तीस रुपये से लेके यहाँ पे इकतीस रुपये चालीस पैसे तक यहाँ पे लगभग साढ़े चार परसेंट यहाँ पे रिटर्न देखने को मिला है। लेकिन अगर माने कि यहाँ पे जो लेवल से आज इसमें ओपनिंग हुई थी, सो यहाँ पे आप देखिए तकरीबन इसकी ओपनिंग अट्ठाईस रुपये और पचास पैसे के आसपास लगभग इसकी ओपनिंग हुई थी। उसके बाद यहाँ पे हमको अच्छा खासा दस रुपये का आज दस परसेंट का यहाँ पे रिटर्न आज के दिन इसमें देखने को मिला है, जो लोगों ने यहाँ पे निचले लेवल्स के ऊपर इसमें बाइंग वगैरह की होगी। सो यहाँ पे मैंने आपको बहुत टाइम से यहाँ पे मैं एक ही चीज़ कह रहा हूँ कि यहाँ पे एक तो ये बुलिश ट्रेंड के अंदर यहाँ पे ये शेयर जो है वो जा रहा है bhel का। सो इसमें आप अगर पोजीशन बनाना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो आप यहाँ पे निचले लेवल्स के ऊपर कभी भी यहाँ पे पोजीशन बना सकते हैं। अभी भी आपके पास मौका है जब भी आप पोजीशन बनाना चाहते थे तो। लेकिन यहाँ पे मैंने आपको कहा था आपको कभी भी जब भी यहाँ पे शेयर जो है वो आप देखिए सिर्फ दो दिन की अच्छी खासी अपसाइड की और मूवमेंट आती है, उसके बाद यहाँ पे ये लगभग एक हफ्ता यहाँ पे हमको कंसोलिडेट करता हुआ देखने को मिलता है। तो आपको यहाँ पे जब भी अपसाइड की और मूवमेंट आती है तो आपको देखा देखी में कभी इसमें बाइंग वगैरह नहीं करनी है। आप देखिए यहाँ पे भी दो दिन मूवमेंट आई, उसके बाद यहाँ पे हमको कंसोलिडेशन देखने को मिला, फिर दो दिन मूवमेंट आई, फिर से कंसोलिडेशन देखने को मिला। सो आपको यहाँ पे जब भी शेयर जो है वो ऊपर के लेवल के ऊपर आपको कभी भी ज़िंदगी में बाय नहीं करना है, ये शेयर हो या कोई भी शेयर हो। आपको जब भी कोई भी शेयर अप, अप ट्रेंड के अंदर होता है तो उसके बाद इसमें कोई भी डिप वगैरह आती है तभी आपको इसमें बाइंग वगैरह की अपॉर्चुनिटी देखनी चाहिए। सो ऐसा ही हमको आज के दिन भी देखने को मिला। आप देखिए यहाँ पे अच्छा खासा दो दिन यहाँ पे अपसाइड किया हमको मूवमेंट देखने को मिला। उसके बाद हमको यहाँ पे थोड़ा मैंने आपको कहा था कि आपको इस लेवल के ऊपर बिल्कुल भी खरीदारी नहीं करनी है। आपको मैंने पिछले दो तीन दिन में कह रहा हूँ कि आपको इस लेवल के ऊपर कभी भी खरीदारी नहीं करनी है। आपको जब भी ये ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ बनाई है, आप देखिए यहाँ पे पहले इसने एक बार यहाँ पे सपोर्ट लिया, उसके बाद अपसाइड की ओर गया, फिर से यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर से अपसाइड की ओर गया, फिर से यहाँ पे एक बार सपोर्ट लिया। और अभी आप देखिए फिर से एक बार ऊपर जाने के बाद फिर से यहाँ पे एक बार सपोर्ट लेने के बाद अभी फिर से अपसाइड की ओर चला गया है। सो यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन को अच्छा खासा यहाँ पे फॉलो कर रहा है। आपको जब भी पोजीशन बनानी है आपको इसी ट्रेंड लाइन के आसपास ही यहाँ पे इसमें पोजीशन बनानी है। सो मान लीजिए क्योंकि यहाँ पे अगर मान लीजिए शेयर जो है वो डाउन साइड की ओर भी आता है तब हम इसमें निकल सकते हैं आराम से। अगर मान लीजिए आपने इतने अपर से अपर लेवल के ऊपर यहाँ पे इसमें बाइंग वगैरह की होती तो मान लीजिए आपने जो लेवल अभी चल रहा है तीस इकतीस रुपये और चालीस पचास पैसे के ऊपर अगर इसमें आपने बाइंग की और यहाँ से अगले दिन मान लीजिए शेयर जो है वो डाउन साइड की ओर आ गया और यहाँ पे इस लेवल के आसपास मान लीजिए आपको देखने को मिलता है और यहाँ से जो हमने स्टॉप लॉस रखा है वो मैंने कहा कि इस ट्रेंड लाइन से जब भी यहाँ पे थोड़ा डाउन साइड की ओर आता है तो इसका जो अगला सपोर्ट बनता है वो तकरीबन ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के आसपास बनता है। सो ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को अगर यहाँ पे ये तोड़ता है, यहाँ पे मान लीजिए इस लेवल के आसपास इसकी ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज आती है और इसके नीचे अगर जाता है तो आपको यहाँ से निकल जाना है, क्योंकि यहाँ से हो सकता है शेयर जो है वो थोड़ा फिर से डाउन ट्रेंड की ओर आ सकता है। सो यहाँ से मान लीजिए आपका जो लॉस होगा वो आप खुद ही देख सकते हैं, तकरीबन यहाँ पे आपका लॉस यहाँ से लेके अपना इत, इतना बड़ा आपका लॉस हो जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए आप यहाँ पे निचले लेवल्स के ऊपर इसमें बाइंग वगैरह करते हैं, मैंने कहा आपको यहाँ पे अच्छा खासा एक सपोर्ट बना हुआ है इसका ये ट्रेंड लाइन, इसके पास अगर आप मान लीजिए बाइंग वगैरह करते हैं और उसके बाद थोड़ा डाउन साइड की ओर आता है तो यहाँ पे ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को यहाँ पे कट करता है, तब यहाँ से हम कहेंगे कि आपका जो लॉस होगा वो बहुत ही मिनिमम लॉस आपको देखने को मिलेगा। सो यहाँ पे आपको अभी पोजीशन वगैरह नहीं बनानी है। जिन जो लोगों ने आज के दिन इसमें पोजीशन वगैरह बनाई है वो तो अच्छे खासे रिटर्न के अंदर यहाँ पे इसमें बैठे हुए हैं। सो जो लोग यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उनको मैं यहाँ पे कह दूँ कि आप अभी इस लेवल के ऊपर आपने बाइंग की है तो अभी आप शॉर्ट मत कीजिए। अभी अब आप तकरीबन इकतीस रुपये चालीस पचास पैसे के शेयर ऊपर आ गया है। सो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए रखेंगे तो ये थोड़ा कंसोलिडेट ज़रूर करेगा, लेकिन जिस लेवल के ऊपर आपने इसको खरीदा है उसके लेवल के आसपास यहाँ पे आना थोड़ा इसके मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पे आप देखिए जब भी यहाँ पे इसका लो बनता है, इसका लो जो है वो हायर लो यहाँ पे हमेशा बनता है। पिछली बार आप देखिए इसका लो यहाँ पे बना, उसके बाद जो अगला लो बना वो यहाँ पे थोड़ा ऊपर की ओर जाने के बाद फिर से बना, उसके बाद इसका जो अगला लो है फिर से अपसाइड की ओर जाने के बाद हमको देखने को मिला है। और अगर मान लीजिए इसी ट्रेंड लाइन को यहाँ पे ये फॉलो करता है और इस लो के बाद यहाँ से अगला लो इसका लगभग यहाँ पे इसी लेवल के आसपास तीस रुपये के आसपास यहाँ पे हमको देखने को मिल सकता है। सो जो लोगों ने यहाँ पे तकरीबन अट्ठाईस रुपये और उनतीस रुपये के आसपास यहाँ पे इसमें खरीदारी की है वो यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए इसको यहाँ पे रख सकते हैं, क्योंकि आपको आपको बिल्कुल ऐसा नहीं करनी है। अगर आपका व्यू जो है लॉन्ग टर्म का है तो आपको यहाँ पे निचले लेवल्स के ऊपर खरीदारी करने के बाद आपको इस शेयर को यहाँ पे थोड़ा स्टॉप लॉस वगैरह लगाने के बाद आपको यहाँ पे इसमें भूल जाना, आपको बार बार इसमें ट्रेड वगैरह नहीं लेनी कि यहाँ से एक बार अपसाइड की ओर गया, यहाँ से निकल गए, फिर से डाउन साइड की ओर, फिर से यहाँ फिर से निकल गए, फिर से इसमें नई पोजीशन बनाई और फिर से यहाँ पे इसमें बाइंग वगैरह कर ली। सो आपको यहाँ पे ऐसा नहीं करना है, क्योंकि अगर मान लीजिए इसमें एक ही दिन ऐसी अच्छी मूवमेंट आएगी जिसकी वजह से आपके हाथ से यहाँ से ये शेयर जो है वो निकल सकता है और यहाँ से बहुत ज़्यादा अपसाइड की ओर जाता रहेगा। फिर आप यहाँ से कहेंगे कि अभी हम इसको खरीदेंगे नहीं, अभी थोड़ा लो आएगा और उसके बाद यहाँ से ही अच्छा खासा भागता जाएगा।
तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे ट्रेड वगैरह ले रहे हैं उनको यहाँ पे मैं कह रहा हूँ, जब भी आप यहाँ पे ट्रेंड लाइन के आसपास इसमें अगर पोजीशन बनाएंगे, जब भी यहाँ पे ट्रेंड लाइन के आसपास यहाँ पे शेयर आता है तो आपको हमेशा यहाँ पे प्रॉफिट होगा ही होगा। आप यहाँ पे पीछे बैक टेस्ट भी करके देख सकते हैं। यहाँ पे मान लीजिए पहली बार आपको यहाँ पे ट्रेंड लाइन के यहाँ इसने टच किया, उसके बाद दोबारा अपसाइड की ओर जाने के बाद फिर से यहाँ पे टच किया। सो यहाँ से हम कहेंगे एक ट्रेंड लाइन हमने उसी वक्त यहाँ पे बना दी। उसके बाद आप देखिए अगर इस लेवल के ऊपर आप बाइंग करते हैं लगभग चौबीस रुपये के आसपास, मान लीजिए पच्चीस रुपये के आसपास इसमें बाइंग करते तो इसका जो हाई था वो तकरीबन अट्ठाईस रुपये और पचास पैसे के आसपास था। तो आप लगा लीजिए साढ़े तीन पॉइंट का यहाँ पे आपको यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिला है साढ़े तीन रुपये के आसपास। उसके बाद फिर से लोअर लेवल्स के आसपास जब आया आपने इसमें फिर से बाइंग वगैरह स्टार्ट कर दी, तो आप देखिए छब्बीस रुपये और पचास पैसे के आसपास इसमें दोबारा आप निचले लेवल के ऊपर इसमें बाइंग करेंगे, तभी आप देखिए आप देखिए छब्बीस रुपये पचास पैसे यहाँ पे लगभग तीस इकतीस रुपये तक यहाँ पे आपको देखने को मिला है। सो आपको यहाँ पे बिल्कुल ऊपर के लेवल्स के ऊपर बिल्कुल भी बाइंग नहीं करनी है, निचले लेवल्स के ऊपर भी बाइंग करनी है। सो अभी आप यहाँ पे देखिए आज के दिन इसमें वॉल्यूम जो है वो हमको पिछले दिन के मुकाबले भी कम देखने को मिला है। भले ही यहाँ पे गैप डाउन ओपन हुआ, उसके बाद यहाँ पे हमको अच्छा खासा अपसाइड की ओर देखने को मिली, क्योंकि पूरी मार्केट जो है वो यहाँ पे हमको लास्ट में पॉजिटिव के अंदर देखने को मिली है। लेकिन यहाँ पे मैं कहूँगा ये वॉल्यूम यहाँ पे वॉल्यूम के वॉल्यूम सपोर्टेड बाइंग बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं है। हो सकता है यहाँ पे ये फिर से शेयर जो है वो थोड़ा डाउन साइड की ओर आएगा और यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन के आसपास हमको दोबारा आता हुआ अगले हफ्ते देखने को मिल सकता है। क्योंकि अगर यहाँ पे इसमें अच्छी खासी बाइंग होती तब हम यहाँ से कहते हैं कि अगले दिन भी हमको अच्छा खासा इसमें अपसाइड की और मूवमेंट देखने को मिल सकता है। हो सकता है यहाँ पे मंडे के दिन भी थोड़ा अपसाइड की और मूवमेंट आई अगर यहाँ पे हमको मार्केट जो है वो थोड़ी पॉजिटिव के अंदर देखने को मिलती है। लेकिन यहाँ जो इसका तकरीबन थर्टी टू पॉइंट फिफ्टी का लेवल है यहाँ पे उसको तोड़ पाना यहाँ पे थोड़ा मुश्किल होगा। अगर यहाँ पे अच्छी खासी वॉल्यूम के साथ यहाँ पे जो वॉल्यूम आ जाए उसके यहाँ पे डबल, यानी कि पिछली बार जो वॉल्यूम देखने को मिला था, आप देखिए ज़्यादा वॉल्यूम इसके आसपास अगर हमको वॉल्यूम देखने को मिलता है मंडे के दिन, तब यहाँ से हम कहेंगे ये लेवल बत्तीस रुपये और पचास रुपये का लेवल यहाँ पे ये तोड़ सकता है। लेकिन अगर यहाँ पे नहीं हुआ, यहाँ पे वॉल्यूम हमको नहीं देखने को मिले, तब यहाँ से हम कहेंगे आज के वॉल्यूम के हिसाब से ये रैली जो हमको थोड़ी सी यहाँ पे कमज़ोर देखने को मिले, क्योंकि अगर वॉल्यूम इसमें बिल्कुल भी नहीं, अगर वॉल्यूम थोड़ा ज़्यादा होता तब हम यहाँ से कहते थे कि अगले दिन भी यहाँ पे अगर वॉल्यूम ज़्यादा होगा तो यहाँ से अच्छा खासा हमको अपसाइड की और रिटर्न देखने को मिल सकता है। लेकिन अभी हम वॉल्यूम के हिसाब से कहेंगे ये थोड़ी सी कमज़ोर मूव है अपसाइड की ओर, हो सकता है मार्केट फिर से डाउन साइड की ओर हमको आती हुई देखने को मिल सकती है। सो यहाँ पे हम आज के दिन के देख लेते हैं, तीन बजे तक के डेटा के हिसाब से लगभग छः करोड़ के आसपास इसमें जो टोटल क्वांटिटी है वो ट्रेड हुई है। उसमें से एक करोड़ चवालीस लाख के आसपास लोगों ने यहाँ पे डिलीवरी उठाई है, तकरीबन तेईस परसेंट के आसपास। सो यहाँ पे आप देखिए तेईस परसेंट पच्चीस परसेंट से हमको थोड़ा कम देखने को मिला है आज के दिन, क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको बता दिया बाइंग आज के दिन हुई है लेकिन इतना ज़्यादा नहीं हुई है। एक करोड़ चवालीस लाख के आसपास यहाँ पे शेयर जो है वो लोगों ने अपने DEMAT ACCOUNT में रखे हैं। सो आप देखिए पिछले तीन दिन के मुकाबले यहाँ पे हमको एक करोड़ चवालीस लाख आज के दिन हमको कम इसमें बाइंग देखने को मिली है और यहाँ पे वॉल्यूम भी हमको इसमें कम देखने को मिला है।
सो वॉल्यूम आप देखिए बिल्कुल पिछले दिन के मुकाबले थोड़ा सा यहाँ पे हमको कम देखने को मिला, लेकिन डिलीवरी में आप देखिए अच्छा खासा यहाँ पे फ़र्क पड़ा है, तकरीबन साठ लाख के आसपास यहाँ पे डिलीवरी हमको पिछले दिन के मुकाबले कम देखने को मिल रही है, जो कि यहाँ से हम कहेंगे लोगों ने बाइंग तो किया लेकिन इतनी ज़्यादा बाइंग वगैरह नहीं किया है। और कई लोगों ने यहाँ पे बाइंग यहाँ पे लोअर लेवल्स के ऊपर जब भी यहाँ पे ट्रेंड लाइन के आसपास यहाँ पे शेयर आता है, यहाँ पे बाइंग करने के बाद उचले लेवल के ऊपर, ऊपर के लेवल के ऊपर जाने के बाद यहाँ से अच्छा खासा अपना प्रॉफिट जो है वो यहाँ पे बुक कर लिया है। सो आपको भी यहाँ पे ऐसा करना है, बिल्कुल सावधानी के साथ यहाँ पे पेशेंस के साथ आपको यहाँ पे लोअर लेवल्स के ऊपर जब भी आता है आपको यहाँ पे तभी पोजीशन इसमें बनानी चाहिए। और जो लोग यहाँ पे पोजीशन बना चुके हैं वो यहाँ पे मैं कहूँगा आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं। अभी ये ट्रेंड लाइन के नीचे जब भी यहाँ पे थोड़ा सा आता है वो भी वॉल्यूम के साथ मैं कहूँगा अगर वॉल्यूम के साथ इस ट्रेंड लाइन को तोड़ता है तभी आपको इसमें यहाँ पे जो पोजीशन आपको काटनी चाहिए और अपना स्टॉप लॉस यहाँ पे तकरीबन ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के आसपास यहाँ पे आपको देखना चाहिए। सो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे DEMAT ACCOUNT का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके अपना DEMAT ACCOUNT खुलवा सकते हैं और यहाँ पे शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। यहाँ पे मैं किसी को भी बाइंग और सेलिंग की सलाह नहीं दे रहा हूँ, जो भी आपका निर्णय होगा वो अपना एनालाइज खुद कीजिए, उसके बाद ही आप कोई भी इसमें पोजीशन वगैरह बनाइए। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, नमस्कार। और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सो मिलते हैं।